आपके सामने है class eight English new image chapter ten the open window. इस चैप्टर की राइटर हैं एच एच मुनरो। चैप्टर की कहानी में मिस्टर फ्रेम्पटन नटल नाम के एक व्यक्ति नर्व डिसऑर्डर की बीमारी से ग्रस्त हैं। डॉक्टर ने उन्हें सलाह दी है कि कुछ समय के लिए उन्हें शहर के इलाकों को छोड़कर गाँव के इलाकों में अपना जीवन बिताना होगा। वहाँ के इन्वायरमेंट को देखकर या वहाँ के इन्वायरमेंट से उनकी हेल्थ कंडीशन बहुत अच्छी हो जाएगी। तो अपनी बहन के कहने पर मिस्टर फ्रेम्पटन नटल एक गाँव में पहुँचते हैं। जब वो उस गाँव में एक महिला से मिलने के लिए उसके घर पहुँचती है, तब उस महिला की एक भतीजी है जिससे उनकी मुलाकात होती है। तो उस भतीजी और इन मिस्टर फ्रैम्पटन नटल के बीच जो बातें होती हैं उसी के बारे में इस पूरे चैप्टर में दिया गया है। तो शुरू करते हैं इनकी बातचीत के बारे में। एक पंद्रह साल की सेल्फ पोजेस्ड यानी कॉन्फिडेंट, एक पंद्रह साल की कॉन्फिडेंस लेडी यानी वो बच्ची मिस्टर नटल से कहती है, मिस्टर नटल मेरी आंट जल्द ही नीचे आ जाएँगी, इस दौरान आप मुझसे बातें कर सकती हैं। फ्रैम्पटन नटल ने पूरी कोशिश की कि वो कुछ अच्छा बोल सके जिससे कि ये नाइस यानी ये भतीजी उनसे खुश हो जाए और इससे उनकी आंट को भी कोई फ़र्क ना पड़े, यानी उनकी आंट को भी कोई ठेस ना पहुंचे, वो आंट जो जल्दी ही नीचे आने वाली है। पर मन ही मन वो ये शक कर रहे थे कि जिस तरीके से मैं लोगों से एक एक करके अजनबियों से मुलाकात कर रहा हूँ, क्या ये मेरी बीमारी को सही कराने में मेरी किसी तरीके से मदद कर पाएँगे, वो बीमारी जिस बीमारी से मैं ग्रस्त हूँ। उसकी बहन ने एक बार कहा था जब मिस्टर फ्रैम्पटन नटल जाने की तैयारी कर रहे थे, माइग्रेट होता है एक जगह से दूसरी जगह जाना, तो जब मिस्टर फ्रैम्पटन नटल अपने जाने की तैयारी कर रहे थे ग्रामीण इलाकों में, तब उसकी बहन ने कहा कि मैं जानती हूँ कि कैसा लगेगा तुम वहाँ पर जाने पर, तुम वहाँ पर अपने आप को जैसे छिपा ही दोगे और किसी से बातें भी नहीं कर पाओगे, तुम्हारी नर्व की ये बीमारी और भी बद से ज़्यादा बद से ज़्यादा बदतर हो जाएगी और तुम्हें इस बात से और ज़्यादा दुख होगा। तो मैं तुम्हें एक लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन देती हूँ। लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन यानी जिसमें सभी के बारे में जानकारी होगी। उस लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन में उन लोगों के बारे में जानकारी है जिनके बारे में मैं जानती हूँ। उनमें से बहुत से ऐसे लोग हैं जो मुझे अब भी याद हैं कि वो बहुत अच्छे लोग हैं। फ्रैम्पटन नटल अब मन ही मन यही सोच रही हैं कि मिसिस सैपलिटन जिससे वो मिलने आए हैं, क्या ये लेडी भी उन लेडीज़ में से एक है जिसके बारे में उनकी बहन ने लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन दिया था और जिसमें कहा था कि ये बहुत उनमें से बहुत अच्छे इंसान हैं। तो क्या ये मिस्टर सैपलिटन नाइस डिवीज़न में आती है यानी अच्छे लोगों में आती है? इसी बारे में मिस्टर फ्रैम्पटन नटल सोच रहे थे। तो आगे क्या हुआ, इतने में वो बच्ची यानी वो पंद्रह साल की बच, लड़की बीच में ही बोल देती है कि जब उसे लगता है कि उनके जो कम्युनिकेशन है यानी उनकी जो बातचीत है वो बड़ी ही शांति से बीत रही है, तब वो मिस्टर फ्रैम्पटन नटल से कहती है कि क्या आप यहाँ के हमारे गाँव के बहुत से लोगों को जानते हो? मिस्टर फ्रैम्पटन नटल कहते हैं हार्डली अ सोल, यानी शायद ही किसी को जानता हूँ। मेरी सिस्टर चार साल पहले यहाँ पर एक रेक्टरी, रेक्टरी कहने से मतलब है एक तरीके का हाउस जिसमें लोकल चर्च का एक प्रीस्ट रहा करता है, तो लोकल चर्च का एक प्रीस्ट रहता है। ऐसे रेक्टरी में मेरी बहन चार साल के लिए यहाँ पर ठहरी थी। उसने मुझे लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन दिया है कुछ लोगों के बारे में, यानी कुछ लोगों के बारे में जानकारी दी है। ऐसा कहते ही उनकी आखिरी जो शब्द हैं उनको कहते वक्त उन्हें बिल्कुल पछतावा सा होता है। पछतावा इसलिए होता है कि उसे इन लोगों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो इसी बात से वो थोड़े से दुखी होती हैं। तभी वो सेल्फ पोजेस्ड लेडी कहती है कि तो आप मेरी आंट के बारे में यानी ज़्यादा कुछ नहीं जानते। वो मिस्टर फ्रैम्पटन नटल कहती हैं हाँ सिर्फ उनका नाम और एड्रेस जानता हूँ। पर वो सोच रहे थे, मिस्टर फ्रैम्पटन नटल फिर से सोचने लगे कि क्या मिसिस सेपलीटन शादीशुदा हैं या विधवा हैं, क्योंकि सामने वाली चीज़ों को देखकर तो ऐसा लगता है कि शायद यहाँ पर कोई मेल रहता है। मैस्कुलाइन हैबिटेशन का मतलब है, मैस्कुलाइन यानी मेल, हैबिटेशन यानी रहना। तो यहाँ पर ऐसा लगता है चीज़ों को देखकर, उनके अंदाजे से ऐसा लगता है कि यहाँ पर कोई मैन यानी इंसान भी रह, मतलब आदमी भी कोई रहता है, तो शायद ये शादीशुदा हो सकती हैं या शायद विधवा हो। तो इसके बाद वो बच्ची कहती है कि जब तुम्हारी बहन यहाँ पर रहा करती थी तभी उनके साथ तीन साल पहले घटना, एक ट्रेजेडी यानी एक घटना घटी थी, एक दुखद घटना घटी थी। मिस्टर फ्रैम्पटन नटल चौंक कर कहती हैं क्या एक ट्रेजेडी यानी एक अनहोनी घटना घटी थी, ऐसा क्या हुआ था? ऐसी जगह जो बहुत ही शांत जगह है, ऐसी जगह पर कोई दुखद घटना होना, इस पर तो विश्वास ही नहीं होता। तब वो बच्ची कहती है कि आपको ये लग रहा होगा कि हम इस बड़ी सी खिड़की को खुला क्यों छोड़ रहे, छोड़ते हैं, जबकि ये तो अक्टूबर की दोपहर का समय है, ऐसे में हम हम ये खिड़की खुली क्यों छोड़ते हैं। ऐसा करते कहते वक्त वो लड़की उस खिड़की, फ्रेंच खिड़की की तरफ, फिर यानी फ्रेंच विंडो की तरफ इशारा करती है जिसके बाहर खुला मैदान है। मिस्टर फ्रैम्पटन नटल कहती हैं कि हाँ ये साल का एक गर्म समय है, पर लेकिन क्या इस विंडो का उस ट्रेजेडी यानी उस दुखद घटना से कोई संबंध है? लड़की जवाब देती है कि खिड़की के बाहर तीन साल पहले उनके हस्बैंड और उनके दो छोटे भाई इसी तरफ से शूटिंग के लिए गए थे, यानी इसी खिड़की से बाहर गए थे और वो फिर कभी वापस नहीं लौटे। वो एक बंजर सी ज़मीन से होते हुए स्नाइप शूटिंग ग्राउंड में पहुँचे। स्नाइप शूटिंग यानी पक्षियों के शिकार के लिए पहुँचे और वहीं पर एक खतरनाक दलदली मिट्टी में वो धंस गए और ये बड़ा ही दुखद नज़ारा था और सभी भयंकर गर्मी थी कि आप जानते ही है कि इस समय बहुत ज़्यादा भयंकर गर्मी रहती है और वो जगह जो कभी सुरक्षित रहा करती थी, वो बिना किसी चेतावनी के उन्हें निगल गई। उनकी बॉडी भी दोबारा से रिकवर नहीं हो पाई। यही इस पूरे घटना का सबसे दुखद वाला हिस्सा है। तभी उस छोटी सी बच्ची की, यानी इसी बच्ची की जो कहानी सुना रही है, वो कहती उसकी जो सेल्फ पोजेस था, यानी उसका कॉन्फिडेंस था, वो लो हो गया। उसने जैसे अपनी स्ट्रेंथ खो दी हो ये बात बताते बताते, और कहती है कि बेचारी आंटी अभी भी सोचती है कि वो किसी ना किसी दिन वापस लौटेंगे। और साथ ही हमारा वो लिटिल ब्राउन स्पेनियल भी जो उनके साथ खो गया था। स्पेनियल है एक डॉग, डॉग की कोई स्पेनियल कहा गया है, ठीक है, एक तरीके का डॉग है जिसके सॉफ्ट ईयर्स होती है, डॉग्स की प्रजाति को स्पेनियल कहा गया है, ठीक है। तो स्पेनियल भी जो था उनके साथ खो गया था और वो इसी विड जो खिड़की है इसी को आने जाने के लिए यूज़ किया करते थे। इसी वजह से ये विंडो हमेशा शाम के समय खुली रहती है जब तक कि अंधेरा नहीं हो जाता। बेचारी आंटी वो हमेशा मुझे बताती है कि किस तरीके से उसके हस्बैंड ने वाइट वाटर प्रूफ कोट अपने हाथों पर लटकाया हुआ था और रोनी जो उनका सबसे छोटा भाई है एक गाना गाता है हमेशा, breast eye why do you bound, ये गाना गाता है। इस ये गाना उन्हें चिढ़ाने के लिए, यानी मेरी आंट को चिढ़ाने के लिए उनका सबसे छोटा भाई गाना गाता है, क्योंकि उन्हें ये अजीब लगता है ये गाना। क्या आप जानते हैं कि कभी-कभार ऐसी शांत शाम को मुझे भी ऐसा महसूस होता है कि जैसे वो इस खिड़की से जल्द ही आने वाले हैं, किसी खिड़की से वो आ जाएंगे। तभी उस बच्ची की आवाज़ रुक जाती है, एक जो मतलब एक से उसकी आवाज़ थम जाती है उस छोटी बच्ची की, क्योंकि अब फ्रैम्पटन नटल को भी आराम मिलता है जब वो देखते हैं कि उनकी आंट जो है मिस्टर सेपलिटन वो यहाँ पर आ चुकी है रूम में। रूम में आते हुए वो बड़ी तेज़ी से आ, उनसे माफ़ी मांगती हैं कि उन्हें इंतज़ार कराना पड़ा, इंतज़ार करना पड़ा उनके लिए। और फिर कहती है दूसरी बात कि मुझे लगता है कि वीरा ने, अब देखो यहाँ पे हमें नाम पता है चला है उस छोटी बच्ची का नाम क्या है, छोटी बच्ची का नाम है वीरा। तो वीरा ने, मुझे लगता है कि वीरा ने आपको आ, क्या कहते हैं एंटरटेन किया होगा, कि वीरा ने भी आपको एंटरटेन किया होगा, मुझे ये उम्मीद है। मिस्टर फ्रैम फ्रैम्पटन कहती हैं कि हाँ ये बहुत इंटरेस्टिंग लड़की है। मिस्टर सेपलिटन कहती है कि मुझे उम्मीद है कि आपको इस, मुझे लगता है कि आपको इस खुली हुई खिड़की से कोई परेशानी नहीं होगी जो हमने खिड़ी खुली हुई खिड़की छोड़ रखी है। मेरे हस्बैंड और मेरे भाई डायरेक्टली इसी खिड़की से शूटिंग के लिए गए थे और वो इसी से, इसी रास्ते से वापस आएंगे और वो हमेशा ऐसे ही आते हैं क्योंकि वो स्नाइप शूटिंग के लिए एक दलदली जगह पर गए हैं आज। और आप जानते ही हैं कि कैसे वो किस तरीके से इन कारपेट को आते वक्त गंदा कर देंगे और आप जानते ही हैं ये मैन होते कैसे हैं।
जैसे आप हो, ठीक है। तो ऐसे करते करते ऐसे ही मिस्टर सेपलिटन उनसे काफ़ी समय तक बातें करती है, जैसे शूटिंग की शिकार की आ, कि शिकार के बारे में बात करती है, कि बर्ड्स की कमियाँ आ चुकी हैं इस जगह पर, इस बारे में बात करती है। साथ ही बात करती हैं डक्स की, कि विंटर के समय में उनकी क्या संभावनाएँ हैं इधर आने की। इस तरीके से काफ़ी समय तक बात होती होती रहती है, पर मिस्टर फ्रेमिटन इन बातों को सुनते सुनते और ज़्यादा डर जाती हैं। अब अब क्या होता है कि वो पूरी कोशिश करती हैं, पूरी कोशिश करती हैं इस टॉपिक को चेंज करने पर, पर लेकिन वो ठीक से सक्सेस नहीं हो पाते इस टॉपिक को, इस डरावने टॉपिक को चेंज करने के लिए। अब वो इस बात से भी जानकार है, मतलब वो इस बात से अनजान बिल्कुल भी नहीं है कि उनकी जो होस्टेस है यानी मिस्टर सेपलिटन उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही हैं और ज़्यादातर वो खिड़की की तरफ ही देख रही हैं और खुली हुई खिड़की की तरफ देख रही हैं जहाँ पर खुला हुआ मैदान है। अब ये बड़ी ही इत्तिफाक की बात है, बदकिस्मती से इत्तिफाक की बात है कि आज मिस्टर सेपलिटन उसी दिन आई हैं जिस दिन ये कभी घटना घटी थी, यानी इनकी ट्रेजिक एनिवर्सरी है। ये एक एनिवर्सरी है, कई साल बीतने के बाद ये उसी दिन पहुँची हैं जिस समय, जिस दिन यहाँ से इनके हस्बैंड और दो भाई गए हुए थे। अब mister Frampton mister Frampton mister Sappleton को अपनी बीमारी के बारे में बताते हैं। वो कहते हैं कि डॉक्टर ने मुझे कंप्लीट रेस्ट लेने के लिए कहा है और कहा है कि मुझे किसी भी तरीके से अपने मस्तिष्क पर जोर नहीं देना है और किसी तरीके से भी फिजिकल एक्सरसाइज में हिस्सा नहीं लेना है जिससे कि मेरे शरीर पर कुछ असर पड़ सके। इतना कहते हैं मिस्टर फ्रैम्पटन। और साथ ही वो इस भ्रम में है, वो सोचते हैं भ्रम में कि इस भ्रम में जी रहे हैं कि ये बिल्कुल झूठ है कि लोग जब अज, ये सोचते हैं कि जो अजनबी हैं जब वो किसी इंसान से मिलते हैं तो उसकी बीमारी और उसकी दुख में ज़्यादा रुचि रखते हैं, उसकी कमजोरियों में ज़्यादा रुचि रखते हैं, उसको जानकारी उसके बारे में पूछने में ज़्यादा जानकारी रखते हैं, यानी इंटरेस्ट रखते हैं। पर ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर जितने भी अजनबी मिले हैं मिस्टर फ्रैम्पटन से, उन्हें इनकी बीमारी से में कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, वो इनके बीमारी की तरफ कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। फिर आगे मिस्टर फ्रैम्पटन आगे अपनी डाइट के बारे में बताती हैं कि डॉक्टर ने मेरी डाइट के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहा है, यानी डाइट के बारे में कुछ ज़्यादा कंडीशंस नहीं है। तभी मिस्टर मिसिस सेपलिटन बोलती है नो, एक आवाज़ जो कि जुमाई भरते हुए थी, यानी रहती है ना जुमा, जब बोर हो जाती हैं तो एक आवाज़ निकालती है थकने वाली, जैसे बोर हो चुकी है। इस तरीके से मिसिस सेपलिटन नो की आवाज़ लगा निकालती है, क्योंकि उन्हें मिस्टर फ्रैम्पटन की बातों में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा था। अचानक से मिस्टर सेपलिटन अलर्ट होकर ठीक से बैठ जाती है, पर इस वजह से नहीं कि जो फ्रैम्पटन उनसे बातें कर रही हैं इस वजह से नहीं, बल्कि किसी और वजह से।
यहाँ पर बच्ची कहती है, सॉरी बच्ची नहीं, मिस्टर सेपलिटन कहती है कि आखिरकार ये आ चुके, बिल्कुल चाय के समय पर पहुँचे हैं, बिल्कुल देखो ऐसा लगता है जैसे ये आँखों तक कीचड़ कीचड़ से सने हुए हैं। इतने में मिस्टर फ्रैम्पटन उनकी बातें सुनकर कांप जाती है। वो अपनी नज़रें घुमाती हैं और उनकी भांजी की तरफ देखती हैं कि शायद उनसे कोई सिंपैथी उसको मिल जाए, कि शायद ये नाइस यानी ये भतीजी उनसे कह सके कि इनकी बातों पर ध्यान मत दो, ऐसा कुछ नहीं है, कोई नहीं आने वाला। पर लेकिन यहाँ पर वो देखती हैं कि ये जो भतीजी थी ये खुद ही जो है खुली हुई खिड़की की तरफ देख रही है और उसकी आंखों में बहुत ज़्यादा डर है। अब उसी डर के साथ, ऐसे ही डर के साथ मिस्टर फ्रेमिटन अपनी नज़रों को उस सीट से दूसरी तरफ घुमाते हैं और फिर से उसी डायरेक्शन में देखते हैं जहां विंडो खुली हुई थी। अब इतनी गंधे गहरी अंधेरी शाम में तीन इंसान उस खुले मैदान में, हरे भरे खुले मैदान में चले जा रहे थे और सिर्फ सीधे खिड़की की तरफ आ रहे थे। उनके हाथों में गन्स थी और उनमें से एक के शोल्डर्स पर वही वाइट कोट लटका हुआ था। एक थका हुआ डॉग, स्पैनियल डॉग, एक थका हुआ स्पैनियल डॉग उनके कदमों के साथ साथ चल रहा था। बिना आवाज़ करे वो लगभग घर के पास पहुंच, घर के पास पहुंच ही चुके थे। एक तेज सी आवाज़ एक नौजवान व्यक्ति की आई। वो वही गाना गा रहा था जिस बारे में मिस्टर सेपलिटन ने बताया, I said Bristile what do you bound. इतने में मिस्टर फ्रैम्पटन अपनी छड़ी को कसकर पकड़ लेते हैं और अपनी हैट को भी। अब वो ना तो दरवाज़ा देखती है, ना ही कोई पत्थर कंकड़ को देखती है, ना ही सामने का का कोई फ्रंट गेट। वो बिना किसी को की चीज़ में ध्यान रख, रखे सीधे दौड़े चले जाती हैं, इस बात से अनजान कि उनके सामने क्या आ रहा है। इतने में एक साइकिलिस्ट सामने से आता है जो कि टकराव से बचाने के लिए कि उन उस साइकिलिस्ट में और मिस्टर सेपलिटन में टकराव ना हो जाए, इससे बचने के लिए अपनी साइकिल को झाड़ियों की तरफ मोड़ देता है। इतने में वही व्यक्ति जिसने मैकिनटोश नाम का वो कोट पहना हुआ था, यानी वाइट कोट पहना हुआ था, वो मिस्टर सेपलिटन से कहता है कि देखिए हम आ चुके हैं, हम पहुंच चुके हैं। और फिर खिड़की से अंदर की तरफ आते हैं और ऐसा लगता है जैसे कि वो कीचड़ में सने हुए हैं, पर लेकिन ज़्यादातर कीचड़ उनकी सूख चुकी थी। अब मिस्टर ये थे मिस्टर सेपलिटन, ठीक है, मिसिस सेपलिटन के पति मिस्टर सेपलिटन। वो पूछते हैं कि ये कौन व्यक्ति था जो हमें देखते ही दौड़ा चढ़ा भाग गया। मिसिस सेपलिटन जवाब देती हैं कि ये मिस्टर नटल थे, एक अजीब से व्यक्ति थे, कुछ बातें करी अपनी बीमारी के बारे में और बिना कोई गुड बाय कहे, बिना कोई आ, ऐतराज़ जताते हुए बिना किसी एक्सक्यूज़ के वहाँ से, यहाँ से बिल्कुल दौड़कर भाग गए। कोई भी इनको देखकर ऐसा कहेगा कि जैसे इन्होंने कोई भूत देख लिया हो। इतने में वो भतीजी अपने आप को शांत करते हुए कहती है कि शायद वो स्पैनियल की वजह से डर गए। स्पैनियल यानी हमारे डॉग की वजह से शायद ऐसा हुआ होगा। उन्होंने मुझे बताया है कि वो डॉग से बहुत ज़्यादा डरती हैं। एक बार की बात है जब वो एक आ, क्या कहते हैं उसमें कि एक बार जब वो एक कब्रिस्तान में पहुँचे तो वहाँ पर कुछ कुत्तों ने उनका शिकार किया था, यानी उनके, उन पर हमला किया था। कुत्तों की बहुत सारे आ, मतलब कुत्तों का एक झुंड था जो उन पर अत्य हमला किया था। और ये कुत्तों का झुंड और कोई नहीं, परियार डॉग्स का ही था, जैसे डॉग्स हमारा है। उन्हें पूरी रात एक कब्र में बितानी पड़ी, वही कब्र जो अभी अभी खुदी थी, नई नई कब्र में उन्हें अपनी पूरी रात बित, बितानी पड़ी, जहाँ पर ये क्रिएचर यानी ये सभी परियार डॉग्स क्या कर रहे थे, ये यहाँ पर आवाज़ निकाल रहे थे, भौंकने की, गुर्राने की, भौंकने की आवाज़, गुर्राने की आवाज़, और मुंह से झाग निकाल रहे थे जैसे वो इसको खा जाएंगे। और ऐसे में कोई भी डर कर अपनी जो होश है उसको खो सकता है। इस तरीके से यहाँ पर हमारी ये कहानी ख़त्म होती है। लास्ट लाइन दी है, romance at short notice was her speciality. Her मतलब लड़की के बारे में यूज़ हुआ है, यानी उस भतीजी के बारे में जिसने ये पूरी कहानी गढ़ी थी। इसके बारे में कहा गया है कि a short excitement and adventure at short notice was her speciality, यानी इस छोटी सी बच्ची की यही स्पेशलिटी स्पेशलिटी है कि ये थोड़े से ही समय में ऐसी को ऐसी रोमांच से भरी हुई कहानियों को बुन देती है, यानी बना देती है। हमारी ये कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है। वीडियो कैसी लगी है इस बारे में कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें। साथ ही क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज की वीडियो भी आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.